नमस्कार दोस्तों, प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए whatsapp का पांच tips and tricks बताने वाले हैं जो आपको यूज करना चाहिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें। आप अपने whatsapp में जो भी स्टेटस लगाते हैं, प्रोफाइल फोटो लगाते हैं या ऑनलाइन रहते हैं, उसे किसको दिखाना चाहते हैं, किसको नहीं दिखाना चाहते हैं, whatsapp में सारा सेटिंग कर सकते हैं। आपको अपना whatsapp ओपन करना है, ऊपर तीन बिंदु पर क्लिक करना है, फिर सेटिंग में जाना है। अब आपको प्राइवेसी पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर लास्ट सीन एंड online दिखाई देगा, इस पे क्लिक करना है। एवरीवन इसको सेलेक्ट करते हैं तो आप कब ऑनलाइन है, यानी आपका लास्ट सीन कोई भी देख सकता है। माई कॉन्टैक्ट इसको सेलेक्ट करते हैं तो अपने मोबाइल में जिसका भी नंबर सेव किए होंगे वो लोग आपका लास्ट सीन देख सकता है। माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट इस पे क्लिक करके जिसका जिसका नंबर सेलेक्ट करते हैं उसको आपका लास्ट सीन नहीं दिखाई देगा, बाकी सभी लोग देख सकते हैं। नोबडी इसको सेलेक्ट करके नीचे सेम एज लास्ट सीन को सेलेक्ट कर देते हैं तो आपके ऑनलाइन रहने पर भी किसी को पता नहीं चलेगा कि आप ऑनलाइन है, यानी कि आपका लास्ट सीन हाइड हो जाएगा। नंबर टू प्रोफाइल फोटो, आपको अपना प्रोफाइल फोटो किसको दिखाना है, किसको नहीं दिखाना है, किससे छुपाना है, यहाँ पे सेट कर सकते हैं। एवरीवन इसको सेलेक्ट करते हैं तो कोई भी आपका प्रोफाइल फोटो देख सकता है। माई कॉन्टेक्ट इसको सेलेक्ट करते हैं तो आपके मोबाइल में जिसका जिसका नंबर सेव होगा वही लोग आपका प्रोफाइल फोटो देख सकते हैं। माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट इस पे क्लिक करके उन लोगों को सिलेक्ट कर सकते हैं जिसको अपना प्रोफाइल फोटो नहीं दिखाना चाहते हैं, यानी जिन लोगों का नंबर सिलेक्ट करेंगे उन लोगों को आपका प्रोफाइल फोटो नहीं दिखाई देगा, बाकी सभी लोग देख सकते हैं। नोबडी इसको सेलेक्ट करते हैं तो आपका प्रोफाइल फोटो किसी को नहीं दिखाई देगा। नंबर थ्री अबाउट, ठीक इसी तरह अबाउट आपको किसको किसको दिखाना है, किसको नहीं दिखाना है, यहाँ पे सेट कर सकते हैं। नंबर फोर स्टेटस, आपको अपना स्टेटस किसको दिखाना है, किसको नहीं दिखाना है, या फिर सिर्फ किसको दिखाना चाहते हैं, यहाँ पर सेट कर सकते हैं। माई कॉन्टेक्ट इसको सेलेक्ट करते हैं तो आपके मोबाइल में जितना भी नंबर सेव होगा वो लोग आपके स्टेटस को देख सकते हैं। माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट इस पे क्लिक करके जिसका जिसका नंबर सेलेक्ट करते हैं उसको आपका स्टेटस नहीं दिखाई देगा, बाकी सभी लोग देख सकते हैं। यानी किसी से आपको अपना स्टेटस छुपाना है तो यहाँ से छुपा सकते हैं। ओनली शेयर विथ इस पे क्लिक करके जिसका जिसका नंबर सेलेक्ट करते हैं सिर्फ वही लोग आपका स्टेटस देख सकते हैं। नंबर फाइव रीड रिसिप्ट, इसको ऑन कर देते हैं तो आप किसी का मैसेज या स्टेटस देख लेंगे, फिर भी उसको पता नहीं चलेगा कि आपने उसके मैसेज या स्टेटस को देख लिया है। लेकिन हाँ, आपका भी मैसेज या स्टेटस कोई देखेगा तो आपको पता नहीं चलेगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और ये भी बताएं कि आपको ये पहले से ट्रिक पता था कि नहीं।